नमस्ते दोस्तों और स्वागत करती हूँ मैं आपका अपने चैनल में तुलसी विवा का शुब महुर्थ बहुत ही जल्दाने वाला है साथी तुलसी विवा कब है? इसकी दिन तारीक, शुब महुर्थ और विवा की विधी क्या है? आज हम इसके बारे में बात करेंगे लेकिन उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्दि से चैनल को सब्सक्राइब कर दे तुलसी विवा हिंदू धर्म का प्रमुक पर्व है तुलसी विवा में माता तुलसी का विवा भगवान शाली ग्राम के साथ किया जाता है माननेता है कि जो व्यक्ति तुलसी विवा का अनुष्ठान करता है उसे कन्यादान के बराबर पूर्ने फल मिलता है आईए जानते हैं 2020 में कब है तुलसी विवा 2020 में तुलसी विवा 26 नवंबर दिन गुरुवार को पढ़ रहा है तुलसी विवा हर साल कार्तिक महिने के शुक्लिपक्ष की एकदशी तिथी के दिन किया जाता है शुक्लिपक्ष की एकदशी तिथी को देव उठान या फिर देव उठनी एकदशी भी कहते है साल 2020 में यह एकदशी तिथी 25 नवंबर को प्रारंभ होगी और 26 तारिक को समाथ होगी वही 26 नवंबर को तुलसी विवा का आयोजन किया जाएगा कई जगह द्रादशी के दिन भी तुलसी विवा किया जाता है आये अब जानते हैं 2020 में तुलसी विवा का शुब मुर्थ क्या है एकदशी तिथी 25 नवंबर को सुभा 2 बच कर 42 बजे शुरू हो जाएगी और एकदशी तिथी की समाथि 26 नवंबर सुभा 5 बच कर 10 मिनट तक होगी अब हम बात करेंगे तुलसी विवा की पूजन लिधी के बारे में ऐसा माना जाता है कि तुलसी विवा के लिए तुलसी के पौधे के चारोर सबसे पहले एक मंडब बनाया जाता है मंडब बनाने के लिए गणों का इस्तिमाल होता है तुलसी के पौधे के उपर लाल स्चुनरी चढ़ाई जाती है तुलसी के पौधे को श्रिंगार की चीजे भी अर्पित की जाती है श्री गणिश जी की पूजा और शाली ग्राम जी का विधिवत पूजन करा जाता है भगवान शाली ग्राम की मूर्ति का सिंगासन हाथ में लेकर तुलसी जी की साथ परिक्रमा की जाती है आर्थी के बाद विवा में गाय जाने वाले मंगल गीत के साथ विवा उत्सफ संपूर्ण किया जाता है तो दोस्तों मैं आशा करती हूँ कि तुलसी विवा से जुड़ी हुई ये कुछ जरूरी बातें आपको पसंद आई हुँगी साथ ही आपकी पूजा अर्चना में मदद भी करेंगी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक करें अपने फ्रेंड्स और फैमली के साथ शियर करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिलकुल न भूले तुलसी विवा की शुप कामनाओं के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ जै माता दी